नमस्कार आप देख रहे हैं TV30 इंडिया का विशेश कारक्रम निरोग मंत्रा और मैं हूँ आपके साथ रिया पांडे दोस्तों हम सभी जानते हैं कि कोरोना ने देश बिदिश्च को अपनी गिरफ्त में लिया है कोरोना की पहली और दूसरी लहर ने बहुत ही तबाही मचाई थी और अब कोरोना की तीसरी लहर भी आने शुरू हो गई है जिसका नाम ओमिक्रोन है और हम सभी को इससे सावधानी रखने चाहिए सोसल डिस्टेंसिंग का पालंग करते हुए मासक और हाथों को समय समय पर सेनिटाइज करना चाहिए ओमिक्रोन की करनाटक में पांच केस मिले है पूरे देश में 83 मामले सामने आए ओमिक्रोन के बढ़ते मामले चिंता जनक है अब बढ़ने लगी है ओमिक्रोन की रफ्तार दिल्ली में भी ओमिक्रोन के आये दो नए मामले, नौ लोगों का इलाज जारी है, ओमिक्रोन की एंट्री से भारत की चिंता बड़ी है ऐसे में हमें ओमिक्रोन को हलके में नहीं लेना चाहिए, साथी सावधानी वस्रक्षा बनाये रखनी चाहिए वस्रक्षा बनाये जारी गाइडलाइन का पालंग करना चाहिए इस तरह की और अधिक अप्डेट्स को पाने के लिए डाउनलोड करें टीवी थैटी इंडिया चैनल का एंड्रोइड एप और जुड़े रहें टीवी थैटी इंडिया के साथ